धर्म स्नेही बब्बात्माओं, आप सभी सुख चाहते हैं कि दुख? दुख चाहते हैं? किसी के मुख से नहीं निकल रहा है, सभी यही कह रहे हैं हम सुख चाहते हैं। एक हाइकू है, सुख दुख को, दुख सुख को देता, सुख दुख को, दुख सुख को देता, अच्छा कौन है? सुख दुख को, दुख सुख को देता, अच्छा कौन है? हैं? ये सब कह रहे दुख अच्छा है, क्योंकि सुख जो है ना वह दुख को देता है और दुख जो है वह सुख को देता है, तो अच्छा कौन है? अभी आप पहले ही तो कह रहे थे हम सब सुख चाहते हैं, और अब दुख अच्छा है क्योंकि वह सुख को देता है, तो आप क्या चाहते हैं? अब ये संशय में पड़ गए कि अब क्या करें। चाहते तो सभी सुख हैं, लेकिन ये मनुष्य पर्याय है और इस मनुष्य पर्याय में अंतर अंतर मुहूर्त में सुख दुख, ज़्यादा से ज़्यादा आपको सुख का उदय चलेगा तो एक अंतर मुहूर्त, इसके बाद फिर किसका उदय आएगा? बोलो, असाता का उदय। पता नहीं चलता, इसके भी बहुत सारे भेदों भेद हो जाते हैं और कब उस असाता का उदय आकर के पुनः परिवर्तन साता में हो जाता है और आपको ऐसा लगता है कि हम तो साता ही साता में हैं। लेकिन ये सिद्धांत है कि एक अंतर्मुहूर्त से ज़्यादा नहीं, इनमें परिवर्तन होता रहता है। तो जब आप सुखी रहते हैं, साता का उदय है, तो साता के उदय के बाद फिर क्या उदय में आएगा?
है? असाता। और जब असाता का उदय चल रहा है तो वो भी एक अंतर्मुहूर्त तक चलेगा, उसके बाद क्या आएगा? साता। तो साता असाता को दे रही है और असाता तो कौन अच्छा है बताओ? साता। असाता अच्छी है जो असाता हमारे लिए साता को प्राप्त करा दे, और वो साता अच्छी नहीं जो हमारे लिए ताता प्राप्त करा दे। बच्चों से कहते हैं ना, ये ताता है, दूर रहना। यानी ऐसा सुख अच्छा नहीं माना जाता जो दुखों की परंपरा को बढ़ा दे, और ऐसा दुख अच्छा माना जाता है जो निरंतर सुख की परंपरा को बढ़ाए और अंत में ऐसा सुख प्राप्त करा दे कि उसके बाद कभी दुख आए नहीं। इसलिए भजन पढ़ते हैं कि दुख से क्यों घबराता है, दुख तो हमारा साथी है, क्योंकि हमने जिन कर्मों को बांधा है बड़े आनंद के साथ बांधा है, अब उदय में आएंगे तो वह दुख तो देंगे, लेकिन उन दुखों के साथ अगर समता के साथ सहन कर लिया और तप आदि में अपने आप को लगा दिया तो आगे जाकर के हमारे लिए सुख की प्राप्ति होगी। अनेक प्रकार के सुख गिनाए हैं। पहला सुख निरोगी काया। सभी चाहते हैं कि हमारी काया निरोगी बने, लेकिन चाहने मात्र से क्या काया निरोगी बनती है? नहीं। उस निरोगी काया की प्राप्ति कैसे हो, उसके उपाय ढूंढना चाहिए। शरीर में अधिक से अधिक कितने रोग हो सकते हैं?
5,68,99,000 और 500 कुछ 84 ऐसी संख्या आई है। वह कौन से शरीर में होते हैं? आपके शरीर में नहीं इतने हो सकते, आप इतने रोगों को सहन नहीं कर सकते। फिर ऐसा कौन सा शरीर है जिसमें ये होते हैं? तो सप्तम नरक के नारकी जो होते हैं उनके शरीर में रोगों की संख्या इतनी बताई है। इतने रोगों के साथ भी वह नारकी जीते हैं, दुखों के साथ जीते। एक रोग शरीर में आ जाता है तो मन नहीं लगता। किसमें? कोई भी कार्य करने में। धर्म के कार्य में तो बीमार हो जाओ, आज मंदिर नहीं, आज पूजा की छुट्टी, सर्दी हो गई, जुकाम हो गया, खांसी हो गई, बुखार आ गया, मंदिर नहीं जाना। लेकिन शास्त्रों में ऐसा तो लिखा नहीं कि जब बीमार हो जाओ तो मंदिर नहीं जाओ। बीमार हो जाओ तो और अच्छी तरह से भगवान के दर्शन करो, जिससे हमारे असाता वेदनी दूर हो जाए। इसलिए इस प्रकार का पुरुषार्थ करना चाहिए कि आगे अगले भव में मुझे ऐसा शरीर मिले कि उसमें रोगों की उत्पत्ति ही ना हो। और जो जिनेंद्र भगवान की भक्ति, पूजा, आराधना, देवशास्त्र गुरु की भक्ति, सेवा, आराधना में जो लगे रहते हैं, अगले भव में उनको ऐसा शरीर प्राप्त होता है कि शरीर में एक भी रोग नहीं होते। कितने? एक भी रोग नहीं होते। ऐसा शरीर कहाँ होता है? अभी तो ऐसा स्थान बता दिया जहाँ अधिक से अधिक रोग, अब जहाँ एक भी रोग ना हो, शारीरिक रोग। देव पर्याय में ये रोग नहीं होते। देवों की वैक्रियिक शरीर होते हैं, वहाँ रोग नहीं होते, और नारकियों में सारे रोग होते हैं।
तो ये सारी चीज़ें कैसे हो, तो इनके उपाय आचार्य भगवंतों ने किया। पहली, अगर निरोगी काया हमें मिलेगी तो हमारे सारे पुरुषार्थ सिद्ध हो जाएंगे। इसलिए इस भव में ऐसी वस्तुओं का भक्षण मत करो जो अपने खाने योग्य नहीं है, अभक्ष है। जो अभक्ष का त्याग करता है उसके लिए आगे जाके निरोगी काया मिलती है। और अच्छी तरह से भक्ति पूजा आराधना करो तो ये सुख आपको मिलेगा। दूजा सुख कौन सा है? घर में हो माया। घर में अगर माया हो, माया यानी धन आदि हो, तो फिर सुख की कोई कमी नहीं रहती है। सारी वस्तुएं उपलब्ध हो जाती हैं, जो चाहिए हो वो आप प्राप्त कर लेते हैं इस धन के माध्यम से। तो ये धन कहाँ से आता है? धन से धर्म आता है कि धर्म से धन आता है? धर्म से धन आता है और धन से तो धर्म भी आ सकता है और अधर्म भी आ सकता है। क्योंकि धन पाकर के जो बोरा जाते हैं, है ना, कनक कनक ते सोगुनी मादकता अधिकाय, एक खाए मद बड़े एक खाए बोरा, ऐसा कुछ है, है ना। तो इस प्रकार से सेवन करने से अधर्म का भी सेवन कर सकते हैं जो धन को पाकर के गाफिल हो जाते हैं। लेकिन धर्म के माध्यम से तो सभी प्रकार के सुख मिलते हैं, धन की प्राप्ति निरंतर उसके लिए होती रहती है। लेकिन धन भी कैसा हो, न्यायपूर्वक जो कमाया गया धन है वही सच्चा सुख प्राप्त कराता है। ऐसे नहीं कि यदवा तदवा कैसे भी आप धन प्राप्त कर लो और सुख मिल जाए। सामने सामने थोड़ा सुख तो दिखता है, लेकिन वह ऐसे असंख्य दुखों की परंपरा में ढकेल देता है। इसलिए अन्यायपूर्वक धन नहीं कमाओ। और ऐसा न्यायपूर्वक अगर आपको धन मिला है तो ये दूजा सुख आपके पास है।
श्रीपाल जब स्वस्थ हो गए और स्वस्थ होने के बाद ससुराल में हैं और विचार करते हैं कि ससुराल में यहाँ हमारी कोई कीमत, यहाँ पर तो सब उनका नाम चलता है, हमारा नाम चलता नहीं है, इसलिए यहाँ ये धन मुझे ऐसा नहीं चाहिए। और मन में संकल्प कर लिया कि क्यों ना यहाँ से निकल करके और धन कमाया जाए। और अब मैना सुंदरी से भी अपनी बात रख दी। मैना सुंदरी भी ये कहती है कि आप अगर जा रहे तो हमें भी अपने साथ ले चलो। लेकिन वह कहता है कि अपने देश में ही सुख मिलता है, विदेश में सुख नहीं। आपके लिए हम ले जाएंगे, कहाँ कैसी परिस्थितियों से जूझना पड़े क्या भरोसा, इसलिए आप चिंता ना करो, मैं बहुत जल्दी लौट करके आ जाऊंगा। और संकल्प भी ले लिया कि 12 वर्ष बाद मैं लौट करके आऊंगा। फिर इसके बाद माता के पास वह जाता है और माता से आज्ञा मांगता है, तो माता भी उसको बहुत अच्छी तरह से समझाती है। और ये सारी बातें उसको समझाने के बाद वह फिर उसके लिए मंगल वस्तुओं के माध्यम से उसकी वह विदा कर देती। लेकिन जब वह समझाती है तो बहुत अच्छा समझाती है कि हे पुत्र, तुम गुणज्ञ हो, गुणवान हो, सारे गुण तुम्हारे अंदर हैं। धर्मज्ञ हो, तुम धर्मात्मा भी हो। नीतिज्ञ हो, नीति के साथ चलते हो, और सूरवीर हो, सूरवीरों में भी सूरवीर हो, और जिनेंद्र भगवान के भक्त हो। ये सारे गुण तुम्हारे अंदर हैं, फिर भी तुम विदेश जा रहे हो, तो इन बातों को ध्यान रखना कि हमेशा जो भी कार्य करो, संपूर्ण कार्यों के लिए सफलता प्रदान करने वाला यह पंच नमस्कार मंत्र है, इसको कभी भूलना नहीं। प्रत्येक कार्य में इसका स्मरण करना, पापों को नाश करने वाली, दुखों को दूर करने वाली, स्वर्ग और मोक्ष को प्रदान करने वाली ऐसी जिन दर्शन विधि को मत भूलना। प्रतिदिन जहाँ प्रभु के दर्शन मिले दर्शन को करना और अपनी सुरक्षा का ध्यान रखना और अपने कुल की सुरक्षा का ध्यान रखना। अपने कुल के जो संस्कार होते हैं उनको कहीं भूल मत जाना। देखो, इतना धर्मात्मा होते हुए भी माँ उसके लिए इस प्रकार की शिक्षा दे रही है। और आज बच्चों के अंदर संस्कार नहीं होते हुए भी माँ कोई संस्कार नहीं देती, बेटा जहाँ जाना है चले जाओ, जो खाना है वो खा लेना, जहाँ जाना है वहाँ चले जाना, जो करना है वो कर लेना। लेकिन नहीं, यथार्थ सच्ची माँ जो होती है वह धर्मात्मा माँ, विदुषी माँ। तीसरा लक्षण बताया था ना, दो हो गए थे, एक तीसरा लक्षण होता है पुत्र हो आज्ञाकारी। अगर पुत्र आज्ञाकारी है और माता पिता की एक आज्ञा का पालन करता है तो माता पिता को अपार सुख की प्राप्ति होती है।